नमस्कार दोस्तों, मैं आज आप लोगों को प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना के बारे में बताने वाला हूं, जो सरकार ने नया लिस्ट जारी किया है 2020 और 21 का। इसमें आप अपना नाम या अपने गांव के किसी भी लोगों का नाम चेक कर सकते हो। तो चलिए चलते हैं प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना की ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहां से आप अपना नाम चेक कर सकते हो। यहां पर आप लोगों को टाइप करना होगा P M A Y G dot nic dot in. Official website जो है ओपन होके आ चुका है, आप देख सकते हो। यहाँ पर यहाँ पर आप लोगों को सेकंड नंबर पे आना होगा, जहाँ पर लिखा हुआ है आवास सॉफ्ट, इसे आप क्लिक कीजिए। उसके बाद में सेकंड नंबर डाटा एंट्री, उसके बाद रिपोर्ट है, इसको आप, आप लोगों को क्लिक करना होगा। सेकंड आपको सबसे लास्ट में आना होगा, जो S section social audit reports के नीचे आपको दिखाई दे रहा होगा first number beneficiary details for verification, इसको आपको क्लिक करना होगा। जैसे कि यहाँ पर ओपन हो चुका है। आज सिलेक्शन फिल्टर्स आपको सेलेक्ट करना होगा आपका राज्य, जिस राज्य में आप रहते हो। जैसे मैंने सेलेक्ट किया है छत्तीसगढ़। उसके बाद आप लोगों को सेलेक्ट करना होगा आपका ज़िला, जिस ज़िले में आप रहते हो। जैसे मैंने सेलेक्ट कर लिया मुंगेली। उसके बाद आप लोगों को सेलेक्ट करना होगा ब्लॉक। उसके बाद आप लोगों को सेलेक्ट करना होगा आपका गांव का नाम। जैसे मैंने सेलेक्ट कर लिया अपने गांव का नाम। उसके बाद में आप लोगों को सेलेक्ट करना होगा कौन से साल का आप चेक करना चाहते हो। जैसे मैंने बताया था आप लोगों को 2020 और 21 का हमें चेक करना है, तो इसे क्लिक करना है। उसके बाद आप लोगों को योजना सेलेक्ट करना होगा। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है फर्स्ट नंबर में प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर कैप्चर टाइप करना होगा, जो आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पर, ये आप टाइप करेंगे। फिर सबमिट पे ऑप्शन, सबमिट का ऑप्शन है, उसे क्लिक कीजिए। आप लोग अब देख सकते हो कि सीट जो है ओपन हो चुका है। यहाँ पर अपना नाम या आप किसी लोगों किसी का भी नाम आप चेक कर सकते हो यहाँ पर।
और आप जब नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा डाउनलोड। आप डाउनलोड एक्सेल में भी कर सकते हो और डाउनलोड पीडीएफ में भी। प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना है, इसका लिस्ट आप मोबाइल पे भी चेक कर सकते हो। अगर आप लोगों को और भी जानकारी चाहिए प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना के बारे में तो हमें कमेंट करके बताएं, ताकि हम अधिक से अधिक इसके बारे में आप लोगों को जानकारी दे सकें। धन्यवाद।